Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth SaGa. आज fifth of December 2023 Tuesday का दिन, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की वीकली एक्सपायरी का दिन। और दोस्तों जैसा कि एक्सपेक्टेड था कि मार्केट में कल के दिन Bank Nifty ने अपने ऑल टाइम हाई Levels को ब्रीच किया था। So this was kind of taken कि मार्केट में जो मोमेंटम है वो कंटिन्यू रहेगा। ऑल्दो दोस्तों ऐसा लग रहा है कि ऊपर के लेवल पर आपको प्रॉफिट बुकिंग की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार से ग्लोबल मार्केट्स के सिनेरियो चल रहे हैं मार्केट में वीकनेस दिखाई पड़ रही है। And this positivity is not because of any positive global news, it is just, uh, local positivity, local fundamental improvement, क्योंकि मोदी गवर्नमेंट की स्टेबिलिटी के कारण दोस्तों आपको ये तेज़ी दिखाई पड़ रही है, because it has won in, uh, you know, uh, three more states and, uh, it is expected कि 2024 में भी स्टेबल गवर्नमेंट की एक्सपेक्टेशन है। और दोस्तों मार्केट को क्या चाहिए? मार्केट को इससे मतलब नहीं कि कांग्रेस आए या बीजेपी आए, मार्केट को मतलब है स्टेबिलिटी से। जहाँ कहीं भी स्टेबिलिटी होगी वहाँ पर ग्रोथ होगी। So market is expecting stability, stability of government in states, stability of government in center. That is the reason why market is cheering. लेकिन अगर आप ग्लोबल मार्केट्स के बारे में बात करें तो कल के दिन यूएस मार्केट में भी प्रॉफिट बुकिंग थी and in fact Asian markets में भी आपको प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ रही है। तो दोस्तों हम लोग बात करें निफ्टी 50 के, तो निफ्टी 50 के इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल आज के दिन के क्या हैं उसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। कल के दिन निफ्टी बैंक ने 46,300 जो कि उसके ऑल टाइम हाई Levels हैं उसके ऊपर क्लोजिंग दी है। सो दोस्तों ये बात तो बिल्कुल सिंपल है, अगर मार्केट अपने you know day high के आसपास क्लोज हो रही है, अपने ऑल टाइम हाई को ब्रीच कर रही है, तो ये मोमेंटम है वो और भी कंटिन्यू रहने की उम्मीद है। रेजिस्टेंस क्या आएंगे आगे डिस्कस करते हैं। दोस्तों बात करें हम लोग टॉप गेनर्स की कल के दिन हिंदुस्तान पेट्रोलियम को दोस्तों हम लोग ने बहुत ही नीचे लेवल पर बाय किया है। ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट क्या दोस्तों यहाँ से अगर आप देखें तो करीब 20% नीचे हम लोग ने ये चीज़ डिस्कस करी थी आपके साथ। And the stock has risen. कल के दिन ही दोस्तों स्टॉक 9% के आसपास ऊपर था। इसके अलावा Eicher Motors was seven and half percent up, Ambuja Cement was seven and half percent up, Adani Enterprises was also 7% up. अब दोस्तों ये सारे के सारे stocks, you know Modi plus Adani factor, ये सारे के सारे एसोसिएटेड हैं एक दूसरे से। ऑफ कोर्स आयशर मोटर्स में अच्छे you know monthly sale results की वजह से स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखाई पड़ रहा था। कहाँ पर गिरावट थी? Zee Entertainment 4% down, Delta Corp was 3.5% down, क्योंकि भाई मोदी गवर्नमेंट का सिंपल है कि जितने भी ये सिन Stocks हैं, स्पेशली जो गैम्बलिंग और कसिनो इस तरह के जो भी Stocks हैं उन पे, उन, उस तरह की कंपनीज़ के ऊपर बहुत हेवीली आती है BJP government. That is the reason why कि इन Stocks में आपकी, आपको अच्छी खासी धुलाई होती हुई दिखाई पड़ रही थी। इसके अलावा Lupin and Glenmark were the other top losers. दोस्तों बात करें हम लोग कमोडिटी सेक्शन की, सो दोस्तों गोल्ड ने कल के दिन एम सिक्स में सिक्सटी फोर थाउजेंड के Levels को टच किया। दैट्स मैसिव। और दोस्तों कल के दिन भी थोड़ी सी गोल्ड में प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी थी और ऐसा लग रहा है कि प्रॉफिट बुकिंग का जो दौर है गोल्ड और सिल्वर में थोड़ा सा अभी भी भाई देखो ऐसा है, हर एक चीज़ की एक वैल्यूएशन है, हर एक चीज़ का एक लिमिट है। 56,000 से गोल्ड सिर्फ डेढ़ महीने के अंदर अंदर it has reach 64,000 which is massive fifteen eighteen percent upside. तो मेरे हिसाब से दोस्तों मार्केट में देर है there is also you know sensible लोग बैठे हुए हैं जो कि अपने प्रॉफिट को टाइम से बुक करना पसंद करते हैं। लेकिन दोस्तों जो मेरे तरह के लोग हैं, जो लोग कुछ चीज़ में इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए करते हैं, just forget it and the similar way is for gold. Gold में इन्वेस्टमेंट करके हमें भूल जाना चाहिए and we should not track it. That is the reason why I prefer physical gold, ताकि मैं उसकी वैल्यू को ही ना देख सकूं। दोस्तों बात करें हम लोग करेंसी सेक्शन की, सो करेंसी सेक्शन में अगर आप देखें तो यूएस डॉलर में के अगेंस्ट इंडियन रूपी थोड़ा सा वीक दिखाई पड़ रहा था, against Japanese yen Indian rupee was looking slightly weaker, Indian rupee was looking slightly stronger as compare to euro and Great Britain pound. अब दोस्तों बात आती है कि आज के इंपॉर्टेंट Levels क्या हैं। सो दोस्तों लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी 50 भागा है Bank Nifty की तरीके 419 पॉइंट्स प्लस। क्लोजिंग हुई है 20,687 और जैसा कि अभी आप रुझान देख रहे हैं 20,800 के ऊपर गिफ्ट निफ्टी ट्रेड कर रहा है। सो दोस्तों जो क्रूशियल लेवल है ऐसा पिवट चार्ट में दोस्तों वही आपको बता सकता हूँ। जो क्रूशियल लेवल है वो है 20,700, इसके ब्रीच करते ही आपको 100 पॉइंट की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है और 20,000 के 20,800 के ऊपर ओपन होता है, सो दोस्तों ये जो गैप अप ओपनिंग है that's not a very healthy sign, क्योंकि दोस्तों कल भी मैंने ये चीज़ बोली थी कि अगर मार्केट ज़्यादा गैप अप ओपन होता है तो वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग की एक्सपेक्टेशन आपको रखनी चाहिए। तो मेरा स्टैंड क्लियर है कि मार्केट अगर ज़्यादा गैप अप ओपन होगी तो नीचे रिट्रेस करने की पॉसिबिलिटी और स्पीड और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। दोस्तों बात करें हम लोग नीचे के लेवल पर तो 20,550, 20,500, अब जो पहले रेजिस्टेंस था वो अब सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो जो ये जोन है 20,500 टू 20,550, इसके नीचे मार्केट अभी जल्दी जल्द आपको जाते हुए दिखाई नहीं पड़ेगी। निफ्टी बैंक में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में सॉलिड तेज़ी थी सिक्सटीन हंड्रेड सेवनटीन पॉइंट्स। दोस्तों अगर हम लोग बात करें कहाँ पर क्लोजिंग हुई थी, क्लोजिंग हुई थी डे हाई के पास और अपने इंपॉर्टेंट लेवल 46,300 के ऊपर क्लोजिंग हुई थी। मतलब Bank Nifty क्लोज हुआ था लाइफ टाइम हाई पे। और दोस्तों सिंपल चीज़ है, अगर लाइफ टाइम हाई पर क्लोज हो रहा है, डे हाई पर क्लोज हो रहा है, तो ये मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू रहेगा। पहला रेजिस्टेंस है 46,500, जिसके टूटते ही आपको 250 पॉइंट की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। तो 46,750 आज के लिए एक मेजर रेजिस्टेंस के तौर पर काम करेगा। नीचे के लेवल पर दोस्तों 46,200 is an important support level, टूटता है 200 पॉइंट मिलेंगे। सो 46,000 एक मेजर सपोर्ट की तरह काम करेगा। So these are the important levels for today. F I S ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बाइंग करी थी 2073 करोड़ की और डी I S ने उससे भी ज़्यादा बाइंग करी थी 4797 करोड़। तो कल के दिन अगर आप ओवरऑल पूछें तो ऑलमोस्ट 6800 करोड़ से भी ज़्यादा की फ्रेश बाइंग हुई थी in Indian markets by F I Is plus D I Is.
दोस्तों जो स्टॉक बैन में थे उसमें पहले डेल्टा कॉप था, तो डेल्टा कॉप तो पड़ा हुआ है, लेकिन जो वीक स्टॉक्स हैं जिनमें कि स्पेकुलेशंस ज़्यादा होते हैं like Indiabulls housing finance, like India cement and like ZEEL, ये तीनों के तीनों स्टॉक इनफैक्ट तीन स्टॉक ऐड हो गए हैं, तो इन टोटलिटी फोर स्टॉक्स ऐड हो गए हैं बैन में, जिनमें कोई भी आप फ्रेश ऑप्शन बाइंग या फिर ऑप्शन राइटिंग की पोजीशंस नहीं ले सकते। दोस्तों मार्केट में एनालिस्ट का एक्सपेक्टेशन है कि 2024 से पहले Indian government will spend almost close to 1 lakh crore in rural areas. अब दोस्तों सिंपल सी चीज़ है, रूरल एरियाज़ के अपलिफ्टमेंट के लिए गवर्नमेंट इतनी बड़ी राशि को स्पेंड करेगी। सो जो भी कंपनीज, जो भी स्टॉक्स रूरल स्पेंडिंग से एसोसिएटेड हैं, फॉर एग्जांपल अगर ऑटो सेक्टर के बारे में बात करें तो Mahindra and Mahindra and Eicher Motors, अगर बात करें हम लोग एफ एम सी जी सेक्टर में तो stocks like Emami and stocks like H U L, इन स्टॉक्स पे आप नज़र रख सकते हैं। बैंकिंग के बारे में बात करें तो you can focus on stock P S U banks and you can focus on I D F C first bank. तो दोस्तों ये वो कुछ स्टॉक हैं जिनको कि आप स्टडी कर सकते हैं जो कि वन लाख करोड़ के। इसके अलावा कुछ रियल स्टेट के स्टॉक्स हैं, सीमेंट के स्टॉक्स हैं जिन पे कि आप नज़र रख सकते हैं। बाय बैक की न्यूज़ के बारे में बात करें दोस्तों तो बाय बैक की कोई फ्रेश न्यूज़ नहीं है। This is T C S का बाय बैक चल रहा है, so you should be aware about this news. M S C I index में दोस्तों जो स्टॉक्स ऐड हुए हैं वो ऑलरेडी ऐड हो चुके हैं। एम एन फाइनेंशियल सर्विसेज में दोस्तों 36,000 करोड़ का फ्रेश उन्होंने लोन का डिसबर्समेंट किया है और पिछले साल के कंपैरिजन में ये 16% का ईयर ऑन ईयर ग्रोथ है। तो दैट्स अ पॉजिटिव न्यूज़। मेरे हिसाब से एम एन एम फाइनेंशियल पे आपकी नज़रें होनी चाहिए, स्टॉक में पॉजिटिविटी आगे भी कंटिन्यू रह सकती है। इसके अलावा एच सी एल टेक्नोलॉजी में दोस्तों पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि वो अपने यूके की एक सब्सिडरी है जिसका नाम है स्टेट स्ट्रीट, जिसे फोर्टी नाइन परसेंट का स्टेक वो सेल करेंगे। अब 49% का ही स्टेक था ही उनका, तो ये पूरा का पूरा स्टेक सेल करेंगे और सेल किसको करेंगे, स्टेट स्ट्रीट को, जिससे कि एक कैपिटल का रियलाइजेशन होगा डॉलर वन हंड्रेड सेवेंटी मिलियन। अब दोस्तों मेरे हिसाब से तो ये एक नेगेटिव न्यूज़ है क्योंकि अपने स्टेक्स को सेल कर रहे हैं, अपने एसेट्स को सेल कर रहे हैं, लेकिन मार्केट इन चीज़ों को थोड़ा सा पॉजिटिव लेती है। पॉजिटिव क्यों लेती है मार्केट? पॉजिटिव इसलिए लेती है क्योंकि मार्केट को लगता है कि जो कैपिटल है कंपनी के पास वापस आ रही है। अब जब कैपिटल आती है तो कैपिटल इन हैंड अगर होती है तो कंपनी उसको और भी बेहतर तरीके से यूटिलाइज कर सकती है, या फिर कंपनी इस कैपिटल को डिविडेंड के फॉर्म में शेयर होल्डर्स को दे सकती है। सो मार्केट को आ, मार्केट को ये पॉजिटिव लगता है अगर कंपनी कहीं से अपने स्टेक को सेल करके कैपिटल अपने हाथ में वापस ले लेती है। मॉयल के बारे में बात करें दोस्तों तो मॉयल को हम लोगों ने बहुत ही नीचे लेवल पे आपको मॉयल क्या होता है, मॉयल कौन से प्रोडक्ट बनाता है, उसका यूज़ क्या होता है, वो सारी चीज़ें हमने आपको समझाई थी दोस्तों। वहाँ से stock has risen like rocket और अभी न्यूज़ ये आ रही है कि उसका जो प्रोडक्शन है वो 35% इन्हांस हुआ है। दोस्तों जितने भी ये मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती हैं, माइनिंग कंपनीज होती हैं, बेसिकली जो भी प्रोडक्शन रिलेटेड कंपनीज होती हैं, वो अपने प्रोडक्शन को तभी बढ़ाती हैं जब उनको लगता है कि मेरी इन्वेंट्री लॉक नहीं होगी, ब्लॉक नहीं हो जाएगी, उसका ये जो इन्वेंट्री है ये इन्वेंट्री रनिंग रहेगी या फिर इन्वेंट्री के जो डिमांड है वो ज़्यादा है। अब सिंपल सी चीज़ है दोस्तों, अगर प्रोडक्शन 35% बढ़ाया गया है इसका मतलब डिमांड भी उसी प्रकार से बढ़ रही है। That's a positive news. तो ये आपको सेल्स में भी उतना ही इंप्रूवमेंट आपको दिखाई पड़ सकता है। ब्रिगेड दोस्तों नया लग्जरी रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट लॉन्च करने वाला है। जैसे कि आप लोग जानते हैं majority of projects of Brigade are in Karnataka and specially located around Bengaluru. So ये बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ है, पॉजिटिव न्यूज़ है। आईपीओ कोई फिलहाल चल नहीं रहा है, लेकिन आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड ने 35 लाख शेयर्स बाय किए हैं इन 361। अब दोस्तों इसका सिंपल सी चीज़ है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड अगर खुद बाय कर रहा है दूसरी कंपनी के नती दूसरी कंपनी के शेयर्स, तो उसके नतीजे क्या आने वाले हैं, उसकी परफॉर्मेंस क्या आने वाली है in short to mid term, उस पर आप नज़र रख सकते हैं। So this is stock which you can study. Negative news के बारे में बात करें दोस्तों तो होनासा के बारे में हमने कल शाम को स्टडी भी किया था और उससे फायर साइड जो कि उनके इन्वेस्टर हैं 1.9% का एंटायर स्टेक सेल करेंगे 230 करोड़ पे। अब दोस्तों इतना महंगा शेयर, इतना महंगा लिस्ट भी हुआ, उसके बाद रिजल्ट के चलते स्टॉक ऊपर भी गया, जानबूझ के ऊपर लाया गया। दोस्तों ये चीज़ आप भी समझते हैं क्योंकि कंपनी में इस प्रकार के खुलासे भी हो रहे हैं कि रिजल्ट से पहले कंपनी ने अपना काफ़ी इन्वेंट्री सेल करने की कोशिश करी है। इस तरह की न्यूज़ है दोस्तों मार्केट में, you can just read it out. अभी दोस्तों स्टेक को सेल किया जा रहा है, so this is what you should be aware. Liquidity बढ़ सकती है, थोड़ा सा स्टॉक में प्रेशर आ सकता है, लेकिन आजकल क्या है, अगर अच्छी क्वालिटी का स्टॉक होते हैं तो जितनी स्टेक सेल होती है उससे ज़्यादा डिमांड क्रिएट होती है, जैसा कि कल के दिन कैंप्स में दिखाई पड़ रहा था। इसके अलावा 50% का लॉक इन पीरियड ओवर हो गया है ऋषभ इंस्ट्रूमेंट्स में। टेलीग्राम चैनल दोस्तों अगर आप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया, you can join Telegram channel Wealth Saga original. इसके अलावा if you want to come closer to us, you can contact us nine seven zero seven five three one nine seven nine on WhatsApp. तो व्हाट्सएप पे हम आपको रिप्लाई कर देंगे। इसके अलावा you can focus on JSW infrastructure, you can focus on 361 defence stocks, railway stocks पे, पीएसयू Stocks पे तो नज़र रखनी रखनी है। नज़र रखिए होनासा पे, ब्रिगेड पे। If you want to come closer, all the links are in description और the mobile number which I have told you, WhatsApp number, you can contact us. Thank you so very much, bye bye for now.